हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Bihar daroga प्रारंभिक परीक्षा के लिए Superfast Revision स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए हम लोग देखेंगे Revision Set नंबर 38। इससे पहले ऑलरेडी 37 सेट जो है वो अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ वैसे भी बहुत सारे करंट अफेयर के भी प्रैक्टिस सेट अपलोडेड है जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। साथ ही साथ अब आप लोगों को डेली 5 बजे मॉर्निंग में डेली करंट अफेयर का भी वीडियो मिल जाता है जो कि आपके आगामी एग्जामों के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो स्वयं को ईश्वर का अभिशाप कहलाने में गर्व महसूस करता था। यह बात कर रहा है चंगेज खान की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Genghis Khan. Genghis Khan की अगर हम लोग बात करते हैं तो चंगेज खान का वास्तविक नाम जो था वो तेमुचीन था और इसका जन्म जो था वो मंगोलिया में हुआ था। आगे कह रहा है कि कुछ मानचित्र जो है वो विशेष जानकारी प्रदान करते हैं, जैसे कि सड़क मानचित्र, वर्षा मानचित्र आदि। इस प्रकार के मानचित्र क्या कहलाते हैं? तो इस प्रकार के मानचित्र को थीमेटिक मानचित्र कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, थीमेटिक मानचित्र। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा दूरस्थ स्थान पूर्वी पश्चिमी गलियारे से जुड़े हैं? कौन से दूरस्थ स्थान जो है वो पूर्वी पश्चिमी गलियारे से जुड़े हैं? तो यह है सीलचर और पोरबंदर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सीलचर और पोरबंदर। आगे कह रहा है कि किस तिथि को सूर्य किरणें जो है वो विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है? तो किस तिथि को? 23 सितंबर को सूर्य किरणें जो है वो विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 23 सितंबर। वहीं 23 सितंबर और 21 मार्च को जो संपूर्ण पृथ्वी पर जो दिन रात होता है वो बराबर होता है। आगे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं के पक्ष में दिया गया तर्क नहीं है, यह पूछ रहा है। बहुउद्देशीय परियोजनाएं जल बहाव को नियंत्रित करके बाढ़ पर काबू पाती है, बिल्कुल सही है। बहुउद्देशीय परियोजनाएं उन क्षेत्रों में जल लाती है जहां जल की कमी होती है, यह भी बिल्कुल सही है। बहुउद्देशीय परियोजनाओं से बृहत स्तर पर विस्थापन होता है, यह गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे कह रहा है कि क्षुद्र ग्रह किन ग्रहों के कक्षाओं के बीच पाया जाता है? तो क्षुद्र ग्रह जो है वो किन ग्रहों के कक्षाओं के बीच पाया जाता है? तो यह पाया जाता है मंगल और बृहस्पति ग्रह के कक्षाओं के बीच। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मंगल एवं बृहस्पति। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल जो है वो लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है। यह बात कर रहा है रोपण कृषि की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, रोपण कृषि। जैसे कि चाय बागान हो गया, कहवा हो गया, रबर हो गया, यह सब जो है वो रोपण कृषि का उदाहरण है। नेक्स्ट कह रहा है गोखुर या चाप झील का निर्माण किया जाता है। तो गोखुर या चाप झील का निर्माण जो है वो नदी के द्वारा किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, नदी के द्वारा।
नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जो है वो राजस्थान में स्थित है? तो राजस्थान में कौन सा अभ्यारण्य स्थित है? सरिस्का अभ्यारण्य स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। वहीं अगर कान्हा की बात करते हैं तो यह मध्य प्रदेश में है, दचिग्राम जम्मू कश्मीर में है और मानस जो है वो आसाम में है। नेक्स्ट कह रहा है कि बजट 2020-21 के अनुसार 16 सूत्रीय एक्शन प्लान जो है वो किस सेक्टर के लिए घोषित किया गया था? तो यह जो है वो कृषि सेक्टर के लिए घोषित किया गया था, क्योंकि 2022 तक जो कृषि की किसानों की जो आय है वो दुगनी करने के लिए किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, कृषि। आगे कह रहा है कि जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन थे? तो जम्मू कश्मीर के अगर पहले उपराज्यपाल की बात कर रहा है तो उनका नाम था गिरीश चंद्र मुर्मू। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। और अभी कौन है ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है। तत्कालीन जम्मू कश्मीर के राज्यपाल कौन है वो कमेंट करके बताना है। मैं अपना क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूँ, तत्कालीन जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल के पद पर कौन है ये आपको बताना है। नेक्स्ट कह रहा है कि किस राज्य की सरकार ने 15 साल से अधिक पुराने वाहनों पर प्रतिबंध लगाया है, या किस राज्य सरकार ने किया है? बिहार राज्य सरकार ने। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Bihar. Next कह रहा है ये तीसरी किसान रेल सेवा कहाँ से कहाँ तक चले चली, यह अब आपसे पूछ रहा है। तो वो निजामुद्दीन से यशवंतपुर तक चला है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, अगर आप लोगों से पूछ दे कि पहली किसान रेल कहाँ चली है, तो पहली किसान रेल जो है वो महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक, और अगर दूसरी किसान रेल की अगर बात करता है तो वो बरौनी से टाटा नगर के बीच चलाई गई थी। आगे कह रहा सौ अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी खेलने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बने हैं? तो उनका नाम है रोहित शर्मा। नेक्स्ट कह रहा है समताप मंडल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर बताइए, इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है, यह पूछ रहा है। यह क्षोभ एवं मध्य मंडल के मध्य है, बिल्कुल सही है। यहाँ की परिस्थितियाँ हवाई जहाज उड़ाने के लिए आदर्श होती हैं, ये भी सही है। इसमें ओजोन गैस की परत पाई जाती है, बिल्कुल सही है। अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं, यह गलत है, ठीक है, क्योंकि अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाले जो उल्कापिंड होते हैं वो वायुमंडल के संपर्क में आने पर जल जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। कह रहा है जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर सुमेलित है, सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश सुमेलित है। उसके बाद कह रहा है कि नाथुला दर्रा सिक्किम सुमेलित है, जलेपला दर्रा अरुणाचल प्रदेश यह सुमेलित नहीं है क्योंकि जलेपला दर्रा भी जो है वो सिक्किम में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसके शासन के दौरान मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी? तो मलिक मोहम्मद जायसी ने शेरशाह के शासनकाल में पद्मावत की रचना किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे अशोक ने न्यायिक प्रशासन के लिए नियुक्त किया था? तो अशोक ने न्यायिक प्रशासन के लिए रज्जुक को नियुक्त किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी रज्जुक। रज्जुक जो थे वो भूमि से संबंधित अधिकारी थे जिन्हें न्यायिक अधिकार दिया गया था। नेक्स्ट कह रहा है औरंगजेब के विरुद्ध सोलह सौ अड़सठ के जाट विद्रोह का नेता कौन था? तो औरंगजेब के विरुद्ध सोलह सौ अड़सठ के जाट विद्रोह का नेता था गोकुल। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Gokul. Gokul जो था वो मथुरा के तिलपत क्षेत्र का जमींदार था और गोकुल ने मथुरा के फौजदार अब्दुल नबी की हत्या भी कर दी थी। आगे कह रहा भारत में संसद के दो अधिवेशनों के मध्य अधिकतम अंतर क्या हो सकता है? तो अधिकतम अंतर क्या हो सकता है? छः महीने का हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी छः महीने के। नेक्स्ट कह रहा प्राचीन काल में निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय बंदरगाह जो है वो जावा और सुमात्रा की यात्रा के लिए प्रमुख बंदरगाह था? तो यह कौन था? ताम्रलिप्त। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जिसका कि वर्तमान नाम क्या है? तामलुक है। नेक्स्ट कह रहा है हैदराबाद स्थित चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो चार मीनार का निर्माण जो है वो कुलू कुतुब शाह के द्वारा करवाया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Quli Qutb Shah, जो कि कुतुब शाही वंश का पांचवा शासक था, जो कि पंद्रह सौ इक्यानवे में चार मीनार का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो मराठा संघ का प्रथम पेशवा था? तो मराठा संघ का प्रथम पेशवा था बालाजी विश्वनाथ। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Balaji Vishwanath. Next कह रहा है पंचायती राज संस्थाओं की समस्याओं का अध्ययन करने हेतु भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ छियासी में निम्न में से किस समिति का गठन किया गया था? तो किस समिति का गठन किया गया था? एल एम सिंघवी समिति का गठन किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आप लोगों को पता होगा पंचायती राज व्यवस्थाओं की अगर हम लोग बात करते हैं तो बलवंत राय मेहता समिति जो था वो त्रिस्तरीय पंचायती राज की सिफारिश किया था और तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। अभी यह जो वीडियो है वो मैं आप लोगों के लिए चार बजे लेकर आ रहा हूँ। आज रात को नौ बजे आप लोग ज़रूर जुड़िए। नौ बजे आज आप लोगों को पंचायती राज से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो उसका एक वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाऊंगा, क्योंकि पंचायती राज जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आज रात को नौ बजे आप लोगों को पंचायती राज से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं उसका वीडियो आज आप लोगों को प्रोवाइड करवाया जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है भारत में महिलाओं हेतु आरक्षण की व्यवस्था है। तो भारत में महिलाओं हेतु आरक्षण की व्यवस्था जो है वो पंचायती राज संस्थाओं में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो अवध राज का संस्थापक था? तो अवध राज की स्थापना जो है वो किसके द्वारा किया गया था? सादत सादत खान के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Saadat Khan. Awadh की राजधानी थी लखनऊ और सादत खान को बुरहान उल मुल्क की उपाधि भी दिया गया था।
नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा ऐसे नागरिकों को वकील उपलब्ध कराने का उत्तरदायित्व राज्य को सौंपा गया है जो गरीबी या किसी और कारण से वकील नहीं रख सकते हैं? तो यह कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 39 का ए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ व्यापार के एकाधिकार को पूर्ण रूप से खत्म किया गया था किसके द्वारा? 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा। आगे कह रहा है चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पाटलिपुत्र का शासन जो था वो अधीन था। तो पाटलिपुत्र का शासन जो था वो छह समितियों के अधीन था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, छह समितियों के अधीन। और जो इंडिका पुस्तक है उसी में लिखा गया है कि पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन का संचालन जो है वो छह समितियों के द्वारा होता है और इंडिका पुस्तक जो है वो मेगास्थनीज के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय न्यायपालिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, यह पूछ रहा है। कह रहा है कि संसद द्वारा पारित प्रत्येक कानून को सर्वोच्च न्यायालय की मंजूरी की जरूरत होती है, यही गलत है, क्योंकि भारतीय नगरपालिका के बारे में अगर हम लोग न्याय सॉरी न्यायपालिका के अगर बारे में हम लोग बात करते हैं तो संसद के द्वारा जो पारित प्रत्येक कानून है उसको सर्वोच्च न्यायालय की मंजूरी की जरूरत जो है वो नहीं होती है। नेक्स्ट कह रहा है कि ऑक्सीजन की कमी से क्रिकेट के खिलाड़ियों की पेशियों में प्राय खिंचाव उत्पन्न होने लगता है, ऐसा इस कारण होता है। तो यह किस कारण होता है? पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में बदलने के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि किसी क्षीण ध्वनि को प्रबल ध्वनि में परिवर्तित करने के लिए किस में वृद्धि करनी होगी? तो किसी क्षीण ध्वनि को प्रबल ध्वनि में परिवर्तित करने के लिए आयाम में वृद्धि करना होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, आयाम में। आगे कह रहा है वायु में लंबे समय तक उद्भासन से सिल्वर की वस्तुएं जो हैं वो काली हो जाती हैं, यह निम्नलिखित में से किसके बनने के कारण होता है? तो यह किसके बनने के कारण होता है? ए जी टू एस बनने के कारण होता है, मतलब कि सिल्वर सल, सिल्वर सल्फाइड के बनने के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, silver sulphide. Next कह रहा है कौन सा देश जो है वो मैच फिक्सिंग से जुड़े मामलों को अपराध की श्रेणी में लाने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश बन गया है? तो यह कौन बना है? यह बना है श्रीलंका। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Sri Lanka. Next कह रहा है कि हेजिबिस नायक चक्रवाती तूफान से सर्वाधिक प्रभावित कौन सा देश था? तो इससे सर्वाधिक प्रभावित जो था वो जापान था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Japan. Next है हमारा दूसरा विश्व स्वास्थ्य एक्सपो का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दूसरा विश्व स्वास्थ्य एक्सपो का जो उद्घाटन है वो चीन के वुहान में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, चीन। नेक्स्ट कह रहा है किस देश ने विकसित देशों हेतु बीजों की जरूरतों को खत्म कर दिया है? तो यह किया है ब्राजील ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राजील।
नेक्स्ट कह रहा है पौधे पर से परिपक्व पत्तियों और फलों का झड़ना जो है वो किस हार्मोन के कारण होता है? तो यह जो है वो एब्सिसिक अम्ल के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B abscisic hormone. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। यह जो एब्सिसिक है वो एक वृद्धि रोधक हार्मोन है। नेक्स्ट कह रहा है माफिया गिरोहों को खत्म करने के लिए बिहार में निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया था? तो बिहार में ऑपरेशन किया गया था ब्लैक पैंथर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A black panther, जो कि पश्चिम चंपारण में शुरू किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है भागलपुर सांप्रदायिक संघर्षों की जांच पैनल की अध्यक्षता जो है वो किसने किया था? तो यह किसने किया था? जस्टिस एन एन सिंह ने किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, भागलपुर सांप्रदायिक दंगा हुआ कब था? 1989 में। नेक्स्ट कह रहा है धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्दों को भारतीय संविधान में किस संशोधन के द्वारा प्रस्तावना के अंतर्गत जोड़ा गया था? तो प्रस्तावना में अभी तक एक ही बार संशोधन हुआ है, वो हुआ है बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। और तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। वहीं प्रस्तावना से याद रखिएगा, प्रस्तावना को संविधान का हृदय और आत्मा भी माना जाता है। नेक्स्ट कह रहा क्या होगा यदि दो चुंबकों के समान ध्रुवों को एक साथ लाया जाएगा? तो क्या होगा, वो एक दूसरे को प्रति आकर्षित करेंगे, मतलब रिपेल करेगा वो एक दूसरे को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा एक कोशीय यूरो यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव को दिया गया नाम बताइए। तो उसको क्या कहा गया है? उसको कहा गया प्रोटिस्टा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Protista. Next कह रहा मानव का मुख्य उत्सर्जी उत्पाद क्या है? तो मानव का मुख्य उत्सर्जी उत्पाद है यूरिया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D urea. Next कह रहा है गहरे सागर में गोताखोर इसलिए विशिष्ट सूट पहनते हैं क्योंकि समुद्र के उच्च दाब से बचने के लिए उनको विशेष सूट पहनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है I U C N red list इसमें मदद करती है। तो आई you C N का मतलब होता है international union for conservation of nature, जिसकी स्थापना जो है वो 1948 में और मुख्यालय जो है वो स्विट्जरलैंड में स्थित है। और यह जो है वो एक रेड डाटा सूची तैयार करता है जो कि 1969 से प्रकाशित किया जा रहा है, जो कि पादप और पशु प्रजातियों के विश्वव्यापी संरक्षण स्थिति का आकलन करने में मदद करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है भारत के स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के सम्राट कौन थे? तो भारत के स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के सम्राट कौन थे? जॉर्ज षष्ठम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी जॉर्ज षष्ठ। नेक्स्ट कह रहा है भारत में सर्वप्रथम जजिया कर लागू करने वाला शासक कौन था? तो भारत में सर्वप्रथम जजिया कर लागू करने वाला शासक था मोहम्मद बिन कासिम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Muhammad bin Qasim.
नेक्स्ट कह रहा है कि आंखों की दूरदृष्टि यानी हाइपरमेट्रोपिया की बीमारी जो है वो किसके कारण होती है? तो हाइपरमेट्रोपिया की जो बीमारी है वो नेत्र गोलक के छोटा होने से होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है हवा में ध्वनि का वेग है, तो हवा में ध्वनि का वेग 332 मीटर पर सेकंड है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 332 मीटर पर सेकंड। नेक्स्ट कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित की भूमिका है, तो प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित की भूमिका जो है वो प्रकाश के अवशोषण में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी प्रकाश के अवशोषण में। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय टंकन और पत्र मुद्रा अधिनियम जो है वो किस गवर्नर के काल में पारित हुआ था? तो यह जो है वो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में 1899 में पारित हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Lord Curzon. Lord Curzon से याद रखिएगा, लॉर्ड कर्जन जो है वो 1901 में कॉर्लिन स्कॉट मॉनक्रिफ की अध्यक्षता में एक सिंचाई आयोग का भी गठन किया था। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान में प्रथम संशोधन कब हुआ था? तो भारतीय संविधान में प्रथम संशोधन 1951 में हुआ था, जिसके तहत नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 1951 में। नेक्स्ट कह रहा है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के तहत पुरस्कार राशि बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो यह 10 लाख कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 10 लाख। और यह जो है वो फिल्म जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है। इसकी शुरुआत जो है वो 1969 में की गई थी। नेक्स्ट कह रहा है पंचायती राज की संस्तुति जो है वो निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? तो यह जो है वो बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Balwant Rai Mehta committee. Next कह रहा है बिहार में राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं? तो बिहार में राज्यसभा के लिए 16 सीटें हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी 16 सीटें हैं। वहीं लोकसभा की अगर बात करते हैं तो लोकसभा में 40 सीटें हैं और विधानसभा में बात करते हैं तो 243 सीटें हैं और विधान परिषद में 75 सदस्यों का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट कह रहा है मुद्रा बाजार के अंतर्गत आता है, तो मुद्रा बाजार के अंतर्गत अगर बात करते हैं तो अल्पकालीन कोष आता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व वशिष्ठ नारायण सिंह का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वशिष्ठ नारायण सिंह क्या थे? गणितज्ञ थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, एक मैथमेटिशियन थे। नेक्स्ट कह रहा है नरेंद्र मोदी द्वारा मालदीव को भारत में निर्मित कौन सा तटरक्षक जहाज जो है वो उपहार स्वरूप दिया गया है? तो कौन सा दिया गया है? यह दिया गया है कामयाब। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है 2020 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार अमेरिकी कवित्री लुइस ग्लूक को दिया गया है, यह किस विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं? तो यह कौन से विश्वविद्यालय में? येल यूनिवर्सिटी में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है कौन सा ब्रक जो कर्व है वो बेरोजगारी और मुद्रास्फीति दर के बीच संबंध को बताता है, यह कौन सा कर्व है? ये फिलिप्स वक्र है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट कह रहा है आर्थिक क्रियाकलापों में अल्पकालिक संकुचन एवं विस्तार को क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहा जाता है? व्यवसाय चक्र यानी बिजनेस साइकिल कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है आरबीआई द्वारा सीआरआर कम करने से क्या होगा? सीआरआर कम करने से क्या होगा? ऋण सृजन जो है वो बढ़ेगा, मतलब क्रेडिट क्रिएशन जो है वो इंक्रीज होगा। सीआरआर का मतलब होता है कैश रिजर्व रेशियो। नेक्स्ट कह रहा है संविधान के प्रारूप समिति के सदस्य कौन नहीं थे, यह पूछ रहा है। एन गोपाल स्वामी थे, कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी थे, जे बी कृपलानी नहीं थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है राज्यसभा सीटों का आवंटन दिया गया है, तो राज्यसभा सीटों का आवंटन जो है वो चौथी अनुसूची में दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, चौथी अनुसूची में दिया गया है। नेक्स्ट कह रहा है कौन सा मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है? तो अनुच्छेद पंद्रह भी प्राप्त है सिर्फ भारतीय नागरिकों को, उनतीस भी और उन्नीस भी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी जो मूल अधिकार हैं वो भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं। नेक्स्ट कह रहा है लाल सेना का गठन जो है वो निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया था? तो लाल सेना का गठन जो है वो एक रूसी नेता ट्रॉट्स्की के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है वो सुमेलित नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। रक्तअल्पता, एनीमिया, लौह तत्व का निम्न अंतर्ग्रहण, ये बिल्कुल सही है। आगे कह रहा है क्वाशियोरकर निम्न प्रोटीन सही है। जनन क्षमता में कमी, विटामिन ई की कमी सही है। स्कर्वी विटामिन बी टू यह गलत है, क्योंकि स्कर्वी जो होगा वो विटामिन सी के कमी से होता है, जिसका रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में राय बहादुर की उपाधि वापस लौटा दी थी? तो किसने लौटाया था? जमनालाल बजाज ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। और गांधी जी ने कैसरे हिंद और रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि लौटा दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति जो है वो अकशेरुकी जंतुओं में नहीं आती है, यह आपसे पूछ रहा है। तो अब मोलस्का जो है वो आता है, एनिलिडा भी आता है, सरीसृप नहीं आता है और उभयचर भी नहीं आता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, केवल तीन और चार जो है वो नहीं आता है। नेक्स्ट कह रहा है बिहार में बाल विवाह, भ्रूण हत्या, डाइन बताकर महिलाओं के ऊपर हो रहे अत्याचार के खिलाफ जागरूकता फैलाने के लिए उठो सहेली अभियान की शुरुआत जो है वो किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? तो यह किसके द्वारा किया गया है? राज्य महिला विकास निगम के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट कह रहा है कूका विद्रोह जो है वो कहाँ हुआ था? तो कूका विद्रोह जो है वो पंजाब में अठारह सौ बहत्तर में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Punjab. Next कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो ध्वनि और प्रकाश तरंगे के बारे में सही है, यह आपसे पूछ रहा है। ध्वनि तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती है लेकिन प्रकाश तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती है, यह गलत है। ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य होती है लेकिन प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ होता है, ये सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाले न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन सा था? तो भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाया था जीसी हिल्टन ने। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। और इनको फांसी कब हुई थी? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। इनको जो केंद्रीय विधानसभा में बम फेंकने के सिलसिले में इनकी गिरफ्तारी हुई थी और सॉन्डर्स के हत्या के केस में भगत सिंह को मौत की सजा हुई थी। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से किसे बिना ताज का बादशाह कहा जाता है? तो बिना ताज का बादशाह जो है वो सुरेंद्र नाथ बनर्जी को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Surendra Nath Banerjee को। नेक्स्ट कह रहा है दाबोलिम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो यह गोवा में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गोवा में। नेक्स्ट कह रहा है सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य निम्नलिखित में से कौन है? तो सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला जो राज्य है वो है हिमाचल प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। वहीं अगर पूछ ले सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य, तब आपका आंसर जो होगा वो होगा गोवा। नेक्स्ट कह रहा है कि चांदी के उत्पादन का में भारत का कौन सा राज्य जो है वो प्रथम स्थान पर है? तो वो है राजस्थान। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Rajasthan. Rajasthan का जो जाबर खान है वो चांदी के लिए मशहूर है। नेक्स्ट कह रहा है ब्लैंक समूह के पौधे को सामान्यतः शैवाल कहा जाता है। तो थैलोफाइटा समूह के पौधे को शैवाल कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Thallophyta. Next कह रहा है वह विकल्प चुने जो संवहनी तंत्र के संदर्भ में सत्य नहीं है, यह चुनने कह रहा है। यह शरीर के वजन का लगभग सात से आठ प्रतिशत होता है, बिल्कुल सही है। मानव हृदय का आकार एक बंद मुट्ठी जितना है, तो यह गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि मनुष्य का जो हृदय है वो एक मांसल मतलब कोनिकल अंग है। नेक्स्ट कह रहा है भारत में केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र जो है वो कहाँ स्थित है? तो कपास अनुसंधान केंद्र जो है वो नागपुर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी नागपुर में। चावल अनुसंधान पूछे कटक में, कॉफी अनुसंधान पूछे चिकमंगलूर में, रबर अनुसंधान पूछे कोट्टयम में, जूट अनुसंधान पूछे बैरकपुर में। नेक्स्ट कह रहा है किस भारतीय राज्य को आर्किड स्टेट कहा जाता है? तो आर्किड स्टेट किसको कहा जाता है? अरुणाचल प्रदेश को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Arunachal Pradesh. Next कह रहा है हाइपरमेट्रोपिया से पीड़ित लोगों द्वारा ब्लैंक किस लेंस का उपयोग किया जाता है? तो हाइपरमेट्रोपिया के द्वारा उत्तल लेंसों का प्रयोग किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी उत्तल लेंस, क्योंकि हाइपरमेट्रोपिया में जो ग्रसित रोग होते हैं उनको दूर की वस्तु दिखाई पड़ती है और निकट की वस्तु जो है वो दिखाई नहीं पड़ती है। नेक्स्ट कह रहा है भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह जो है मुंबई किस द्वीप पर स्थित है? तो मुंबई किस द्वीप पर है? सॉलसेट द्वीप पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट कह रहा है कि माइंड मास्टर्स पुस्तक किस खिलाड़ी के द्वारा लिखी गई है? तो यह पुस्तक जो है वो किस खिलाड़ी के द्वारा लिखा गया है? विश्वनाथन आनंद के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है 2022 में होने वाले राष्ट्रमंडल खेल में किस खेल को हटाने का कारण भारत ने विरोध किया है? तो यह बात कर रहा है निशानेबाजी की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, निशानेबाजी। नेक्स्ट कह रहा है हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय का शिलान्यास हुआ है? तो यह हुआ है उत्तर प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है मुंबई नागपुर एक्सप्रेस वे का नाम बदलकर किस व्यक्ति के नाम पर किया गया है? तो इसका नाम बदलकर अब बाल ठाकरे के नाम पर कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है हाल ही में यूएन ने किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस घोषित किया है? तो कब किया है? 21 मई को किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 21 मई। नेक्स्ट कह रहा है इनमें से किसे नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो किनको नियुक्त किया गया है? सुनील शेट्टी को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Sunil Shetty. Next कह रहा है कि हाल ही में फाइंडिंग द गैप्स पुस्तक का विमोचन हुआ, जिसके लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हैं साइमन टॉफेल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Simon Taufel. Next कह रहा है किस राज्य ने हाल ही में खिलाड़ियों को सरकारी नौकरी में पाँच प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा किया है? तो यह जो है वो मध्य प्रदेश सरकार ने किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मध्य प्रदेश। आगे कह रहा है मिशन सागर सेकंड के तहत नौसेना का कौन सा जहाज जो है वो सूडान भेजा गया था? तो यह जो है वो आईएनएस ऐरावत भेजा गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, INS Airavat. Next है हमारा किस राज्य की सरकार ने हाल में हाल ही में शिशु सुरक्षा नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो शिशु सुरक्षा नामक मोबाइल ऐप जो है वो असम सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, असम सरकार। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.